Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर। और आज है 8 जुलाई, बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर हम लोग शुरू करने वाले हैं। सबसे पहले मोटिवेशनल कोट आप लोगों के लिए है, बड़ा आदमी वह है जो अपने पास में बैठे व्यक्ति को छोटा महसूस ना होने दे। ये सबसे बड़ी काबिलियत है। आप चाहे कितनी बड़ी से बड़ी सफलता को अर्जित कर ले, लेकिन यदि आप किसी छोटे व्यक्ति से मिले, मतलब कि वो पद में आपसे छोटा है, देखिए आप एक्सपीरियंस में वो जरूर आपसे बड़ा होगा, मानसिक रूप से वो जरूर आप लोगों से बड़ा होगा, लेकिन पद में वो आपसे छोटा है, लेकिन जब भी आप उससे बातचीत करें तो कभी भी वो अपने आप को छोटा महसूस ना करे। तो आपके अंदर ये काबिलियत होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं 8 जुलाई के बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर। सबसे पहले इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज को कवर कर लेते हैं। अफगानिस्तान में बंद नहीं होंगे भारत के मिशन। देखिए आपको पता होगा कि 11 सितंबर 2021 को अमेरिका के सारे ट्रूप जो है वो विड्रॉ कर लेंगे, लेकिन क्या भारत के भी कोई मिशन अफगानिस्तान के अंदर चल रहे हैं? बिल्कुल, अफगानिस्तान के अंदर भारत के मिशन चल रहे हैं, वो पीस कीपिंग के लिए हैं। और भारत ने इस पर साफ इनकार कर दिया है कि भारत अपने मिशन बंद नहीं करेगा। पाकिस्तान वहां पर प्रॉक्सी वॉर जो है उसने करना शुरू कर दिया है। चीन ने ताइवान पर जापान के बयान का कड़ा विरोध किया। ताइवान जो है उस पर अधिकार करना चाह रहा है चीन, लेकिन इस पर जापान के उप प्रधानमंत्री उन्होंने ये कहा है कि यदि ताइवान पर कोई भी खतरा होगा तो जापान और अमेरिका मिलकर उस खतरे का सामना करेंगे और ताइवान की रक्षा करेंगे। उत्तरी अफगानिस्तान पर तेजी से काबिज हो रहा है तालिबान। अमेरिका वहां से बाहर जा रहा है। अब जो है तालिबान अपनी जो जड़ें हैं वहां पर फैलाना शुरू कर रहा है और यहां तक कि पाकिस्तान जो है वो इस चीज का फायदा उठा रहा है। रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी के उत्पादन की देश में तैयारी पूरी और कच्चे माल का इंतजार जो है वो अब किया जा रहा है। तो पेनिसिलिया बायोटेक जो है वो इसका उत्पादन करेगी और स्पुतनिक वी है, स्पुतनिक लाइट है, ऐसी दो वैक्सीन है जो कि रूस से अब आयात की जाएगी और उसके बाद में उत्पादन जो है वो भारत में ही शुरू हो जाएगा। पुरानी कृषि कानूनों के भंवर जाल में फंसते रहे किसान। किसान जो है उनकी आत्महत्या का दर जो है वो काफी ज्यादा बढ़ गया है और इसमें आंध्र प्रदेश स्टेट जो है वो नंबर वन के ऊपर आ गया है। तो सबसे ज्यादा किसान जो है वो आत्महत्या कर रहे हैं आंध्र प्रदेश के अंदर। और पुराने जो कृषि कानून है, आपको पता होगा कि अभी किसान आंदोलन चल रहे हैं और किसानों की ये मांग है कि जो भी पार्लियामेंट के द्वारा कानून बनाए गए हैं उन कानूनों को वापस लिया जाए और अब जो है किसान इस चीज पर अड़े हुए हैं। स्पष्ट निर्देश संग आए ट्विटर, नहीं तो बढ़ेंगे मुश्किलें। दिल्ली हाईकोर्ट के द्वारा ये कहा गया है और ये, ये भी कहा गया है कि ट्विटर के जो भी इंस्ट्रक्शन हैं उनको वो साफ तौर पर जाहिर करे, क्योंकि भारत सरकार के द्वारा जो इंस्ट्रक्शन दी गई थी वो तो ट्विटर मान नहीं रहा है। अब ट्विटर के जो भी निर्देश हैं वो स्पष्ट करे भारत सरकार के सामने।
मंत्रिमंडल विस्तार से पहले कर्नाटक के राज्यपाल बनाए गए थावरचंद गहलोत। कुल आठ राज्यपाल जो हैं उनको बदला गया है और मंत्रिमंडल का विस्तार कर दिया गया है। हम लोग देखेंगे आज कि मंत्रिमंडल के अंदर कौन-कौन से मंत्री थे और आज जो है उन सभी मंत्रियों के मंत्रिमंडल बदल दिए गए हैं। सहकारिता आंदोलन को मजबूत करने के लिए अलग मंत्रालय जो है वो बनाया जाएगा भारत सरकार के द्वारा, क्योंकि राज्य के अंदर जितनी भी कॉर्पोरेट सोसाइटीज हैं उनको बढ़ावा दिया जाएगा। इसके साथ में ही ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है इसको भी बढ़ावा देने के लिए मंत्रालय का गठन किया जाएगा। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल 20 नवंबर से 20 नवंबर से शुरू हो रहा है गोवा के अंदर और यह कौन सा बावनवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है। स्टेरॉइड के अधिक इस्तेमाल से गल रही हैं हड्डियां। देखिए, स्टेरॉइड के अधिक इस्तेमाल से कई बीमारियां जो हैं वो सामने आई थी, जैसे ब्लैक फंगस है वो भी उनमें से एक है। तो स्टेरॉइड के ज्यादा इस्तेमाल करने से कैल्शियम जो है उस पर इफेक्ट पड़ता है, या हम लोग सीधे तौर पर कहें कि इंसान की जो हड्डियां हैं उनके अंदर कमजोरी जो है वो अब फील की जा रही है। StudyGlows आप लोगों के लिए बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। करंट अफेयर के कई सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसके साथ में ही पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी के काफी बेसिक से आप लोग समझ सकते हैं सभी सब्जेक्ट को, इसलिए एनसीईआरटी के कोर्सेज जो हैं वो अवेलेबल है। इंस्टा पर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हो, क्वेश्चंस हो वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप लोगों को लेक्चर की pdf अवेलेबल होगी विथ आंसर, और डेली जो है वो एक क्विज ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। जो भी क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे करते हैं उसके लिए क्विज जो है वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल रहता है। सात जुलाई की सबसे पहले करंट अफेयर हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। पुलिस प्रशासन के द्वारा किस धारा के रद्द होने के बाद भी उस पर मामले जो है वो दर्ज किए गए और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर नाराजगी जताई है, वो तो है कौन सा सेक्शन 66 ए। किस राज्य सरकार के द्वारा हाल ही में गजट को डिजिटल रूप के अंदर प्रकाशित किए जाने का निर्णय लिया गया है, तो वह है गुजरात सरकार। जेफ बेजोस जो है वो 5 जुलाई को अमेजन के सीईओ एंडी जैसी को नियुक्त किया है इन्होंने, और अमेजन की स्थापना 1994 के अंदर की गई थी। आईएलओ की रिपोर्ट के अनुसार वर्ल्ड लेवल के ऊपर अंतर्राष्ट्रीय जो प्रवासी श्रमिक है उनकी संख्या 169 मिलियन बढ़ चुकी है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग के तहत बोल्ड प्रोजेक्ट जो है वो राजस्थान के अंदर शुरू किया गया है। आर्कटिक क्षेत्र के किस द्वीप पर लास्ट आइस एरिया जो है वो स्थित है, तो वो कौन सा है, वो है ग्रीनलैंड। हाल ही में किस देश के द्वारा जुलाई 2021 में मृत्युदंड पर रोक लगा दी गई है, तो वो कौन सा है, वो है USA. Lady doctor the untold story of India's first woman in medicine, ये किसकी बुक है, कविता राव की ये बुक है। हाल ही में लोकपाल दीपक वर्मा ने किस भारतीय पूर्व कप्तान को हैदराबाद क्रिकेट संघ के अध्यक्ष पर पुनः बहाल किया है, तो वो कौन है, मोहम्मद अजरुद्दीन है। नियो वाइज टेलीस्कोप जो है ये जो है इसका किस अंतरिक्ष एजेंसी ने इसको डेवलप किया था, तो वो है नासा, और इसे दो साल का मतलब 2023 तक के लिए इसे कार्य विस्तार दिया गया है। कल्याण नारायण भट्टाचार्य किस राज्य के लोकायुक्त नियुक्त हुए हैं, तो वो है त्रिपुरा। भारतीय सेना के प्रमुख एम एन नरवने ने किस देश में भारतीय सेना स्मारक का उद्घाटन किया है? तो वो है इटली। केंद्र सरकार ने भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी के जो चेयरमैन हैं उनकी सेवानिवृत्ति की आयु 60 से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी है। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक पर, तो पंजाब एंड सिंध बैंक पर 25 लाख रुपए का जुर्माना किया है। आईमान बैंडरबान ने <laughs> तो नाम थोड़ा अटपटा है, तो ये प्राइम मिनिस्टर जो है वो किस कंट्री के बने हैं, तो वो है अल्जीरिया के। अल्जीरिया के ये नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। ये कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन था कि एवरेस्ट पर चढ़ने वाले एशिया के पहले दृष्टिबाधित कौन बने हैं, तो जांग होंग जो है वो पहले दृष्टिबाधित बने हैं। आठ, आज है 8 जुलाई और बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर हम लोग कवर कर लेते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा किस नए मंत्रालय के गठन को मंजूरी दी गई है, तो वो है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन। देखिए मंत्री जो है अभी तक नहीं बनाए गए हैं, जल्द ही मंत्री जो है इसके अनाउंस किए जाएंगे। लेकिन ये नया मंत्रालय गठन करने की जरूरत कहां पड़ रही थी, रीजन क्या है कि सबसे पहले ease of doing business, ease of doing business जो है इसमें भारत की रैंकिंग को कैसे इंक्रीज किया जाए, भारत में बिजनेस करना कितना आसान बनाया जाए, इसकी प्रक्रिया का निर्माण जो है, प्रोसेस का निर्माण वो इसी मंत्रालय के द्वारा किया जाएगा, वो है मिनिस्ट्री ऑफ काउंसिल। ये तो है पहला। और दूसरा इसका रीजन है कि जितने भी स्टेट लेवल के ऊपर कॉर्पोरेट सोसाइटीज हैं उनको कैसे डेवलप किया जाए। ठीक है, कॉर्पोरेट सोसाइटीज जो होती है वहां पर जनता का पैसा होता है और वो जनता के काम में ही उसको लगाया जाता है। तो जितनी भी कॉर्पोरेट सोसाइटीज हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको कैसे डेवलप किया जाए, इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन जो है इसको निर्मित किया जाएगा। मंत्री जो है वो जल्द ही इसके बनाए जाएंगे। देखिए जब हम लोग आर्टिकल 80 को पढ़ते हैं, अनुच्छेद 80 को पढ़ते हैं, तो अनुच्छेद 80 के तहत राज्यसभा के अंदर 12 सदस्यों को नॉमिनेट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, और वो जो फील्ड है, जिस फील्ड से उनको नॉमिनेट किया जाता है वो कौन-कौन से हैं, एक तो है लिटरेचर, आर्ट है, साइंस है, इसके साथ में सोशल सर्विसेज है। ठीक है, लेकिन जब हम लोग आर्टिकल नंबर 171 पढ़ते हैं तो विधान परिषद, लेजिस्लेटिव जो काउंसिल है, ठीक है, स्टेट्स के अंदर, वहां पर एक पॉइंट और जुड़ जाता है जिसमें लिटरेचर तो है ही, आर्ट भी है, फिर उसके बाद में साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, सोशल सर्विसेज है, और इसके साथ में कॉर्पोरेट मूवमेंट जो हैं, इनके क्षेत्र में जो पारंगत व्यक्ति हैं उनको भी नॉमिनेट किया जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर, स्टेट्स के अंदर। ठीक है, तो ये वही क्या है, कॉर्पोरेट मूवमेंट्स हैं। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स की ये न्यूज है, central government creates a new ministry of corporation. तो the ministry will work to streamline processes for ease of doing business for cooperative and enable development of multi state cooperative. जो जितनी भी सोसाइटीज हैं उनको कैसे डेवलप किया जाए, तो दो मेन जो हैं वो पर्पस हैं इस मिनिस्ट्री को बनाने के। यहां तक कि अभी जो है इसका जो मंत्री है वो नहीं बनाए गए हैं, लेकिन यहाँ पर केवल यही मंत्रालय नहीं है, तब मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट जो है इसका भी नाम जो है वो चेंज किया गया था। क्या किस क्या किया गया, ministry of environment forest and climate change जो है वो इस मिनिस्ट्री के नाम में जोड़ा गया। इसके बाद में आप लोग देख सकते हैं the ministry of animal husbandry, इसका नाम जो है वो एक्सपेंड किया गया fisheries, animal husbandry and dairying. इसके साथ में ही एचआरडी जो मिनिस्ट्री है इसका नाम भी चेंज किया गया और चेंज करके एजुकेशन मिनिस्ट्री जो है वो किया गया। यहां तक कि अब जो है वो मंत्रालय काफी बदल चुके हैं। आज के दिन मतलब 8 जुलाई को 43 जो है 43 मंत्रिमंडल के अंदर फेरबदल किए गए हैं। पहले वाले एक बार मंत्रालय को हम लोग देख लेते हैं ताकि आप लोग को समझ में आ जाएगा कि आज जो है वो क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। तो जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उनके पास में ministry of personnel, public grievance और पेंशन जो डिपार्टमेंट है वो है, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस जो है वो पीएम के पास में है, एटॉमिक एनर्जी जो है वो भी प्रधानमंत्री के पास में है। अमित शाह के पास में होम मिनिस्ट्री है, राजनाथ सिंह के पास में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, नितिन गडकरी जो हैं इनके पास में ministry of road transport and highways, इसके साथ में मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो यानी कि एमएसएमई जो है वो सेक्टर है। यहां पर ही मैं ये इसलिए बता रहा हूं ताकि जो भी चेंजेस होंगे आप लोग उन चेंजेस को क्या कर सको, आज आइडेंटिफाई कर सको। फिर आप लोग देखिए डीवी सदानंद गौड़ा जो है इनके पास में ministry of chemical and fertilizers है, इसके साथ में ही Nirmala Sitharaman ministry of finance और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा क्योंकि हो सकता है कि निर्मला सीतारमन जो है इन्हीं को ही क्या दे दिया जाए, वापस से ये कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री दे दी जाए। यहां पर देखिए कि जो नरेंद्र सिंह तोमर हैं इनके पास में मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, फिर रूरल डेवलपमेंट, पंचायती राज और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज। फिर देखिए रविशंकर प्रसाद जो है ministry of law and justice, ministry of communication, ministry of electronics, तो ये डिपार्टमेंट जो है वो आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखिए। थावरचंद गहलोत जिनको कर्नाटक का राज्यपाल बनाया गया है उनके पास में क्या मिनिस्ट्री थी, ministry of social justice and empowerment जो है वो इनके पास में मिनिस्ट्री थी। फिर देखिए यहाँ पर एस जयशंकर जो है वो मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स थे, रमेश पोखरियाल निशंक जो है वो मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन थे, Arjun Munda minister of tribal affairs, Smriti Irani जो है women and child development ministry इनके पास में थी, इसके साथ में टेक्सटाइल मिनिस्ट्री जो थी वो भी इनके पास में थी। Doctor Harshvardhan ministry of health and family welfare, ये इसलिए बताया जा रहा है ताकि आज जो है वो आप लोग आइडेंटिफाई कर सकें। ठीक है, प्रकाश जावड़ेकर के पास में ministry of environment, forest and climate change, इसके साथ में ही इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग डिपार्टमेंट इनके पास में था। हैवी इंडस्ट्रीज, पब्लिक एंटरप्राइजेस ये भी इनके पास में था।
पीयूष गोयल के पास में आप लोग जानते ही हैं, रेलवे मिनिस्ट्री इनके पास में थी, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ये इनके पास में थी, कंज्यूमर अफेयर ये भी इनके पास में था। तो जो भी चेंजेस हो रहे हैं उनको आप लोग को ध्यान रखना है। बहुत बड़ा फेरबदल किया गया है, इसलिए मैं ये आप लोगों को बता रहा हूं। धर्मेंद्र प्रधान के पास में पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टील इनके पास में थी, Mukhtar Abbas Naqvi ministry of minority affairs, इसके बाद में प्रहलाद जोशी जो है इनके पास में ministry of parliament affairs, coal और माइंस जो है वो इनके पास में थी। और सबसे इंपॉर्टेंट देखिए श्री गजेंद्र सिंह शेखावत मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, जो नया मंत्रालय गठित हुआ था उसके मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को बनाया गया था। तो आज जो चेंजेस होने वाले हैं वो सभी आप लोगों को आइडेंटिफाई होने चाहिए। Centre for science and environment की नई रिपोर्ट क्या है? रिपोर्ट का नाम, रिपोर्ट का नाम है state of India is environment 2021 जो है ये इस नई रिपोर्ट का नाम है। इसमें यह बताया गया है कि किसान जो हैं वो आत्महत्या कर रहे हैं, सुसाइड कर रहे हैं। इसमें पहले स्थान पर कौन है? तो वो आंध्र प्रदेश जो है इसमें पहले स्थान पर है। देखिए इस रिपोर्ट के बारे में हम लोग देख सक, देख सकते हैं कि 2017 से लेकर 2019 के बीच में जिन भी किसानों ने आत्महत्या की है, सुसाइड किया है, उनके लिए ये रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है। और इस रिपोर्ट के अनुसार इस रिपोर्ट के अनुसार यदि केवल हम लोग 2019 की बात करें तो 5957 किसान जो हैं उन्होंने क्या की, आत्महत्या की। और किसान के साथ में जो श्रमिक होते हैं, मतलब लेबर जो होती है, उन लेबर्स में से 4324 जो लेबर है उन्होंने क्या किया है, सुसाइड किया है। तो ये तो केवल मैंने 2019 का ही बताया है। तो 2017 से लेकर 2019 तक कई किसान जो हैं उन्होंने आत्महत्या की है। पहले नंबर पर इसमें आंध्र प्रदेश आया है और सेकंड नंबर पर कौन आया है, असम आया है। तो जो अन्नदाता है वो अभी खतरे में है, तो इनका कोई सॉल्यूशन जो है वो जल्द ही निकालना पड़ेगा। चलिए, थावरचंद गहलोत और मंगू भाई छगन भाई पटेल जो है इनको क्रमशः किस राज्य का राज्यपाल बनाया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए कि थावरचंद गहलोत जो है उनको तो बनाया गया है कर्नाटक का। तो यहाँ पे कर्नाटक का हमारे पास में एक ये ऑप्शन है और यहाँ पर ये दूसरा ऑप्शन है, ठीक है। फिर यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है क्या, मंगू भाई छगन भाई पटेल जो है ये कहाँ के बनाए गए हैं, मध्य प्रदेश के। तो सी ऑप्शन जो है ये इसके अंदर बिल्कुल करेक्ट होगा। देखिए मैं आप लोगों को छोटी सी एक लिस्ट बताता हूं। कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत बनाए गए हैं, थावरचंद गहलोत बनाए गए हैं। इसके साथ में ही मिजोरम के कौन बनाए गए हैं, मिजोरम के मिजोरम के बनाए गए हैं हरि बाबू कंभापति। हरि बाबू, याद रखना आप लोग, नोट कर लीजिएगा, हरि बाबू कंभापति जो हैं वो नए राज्यपाल बनाए गए हैं। इसके साथ में ही एमपी के तो कौन बनाए गए हैं ये तो मैंने बता ही दिया है, मंगू भाई छगन भाई पटेल जो है वो बनाए गए हैं। फिर इसके बाद में देखिए हिमाचल प्रदेश के, हिमाचल प्रदेश के जो बने हैं राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। कौन बने हैं? राजेंद्र विश्वनाथ जो हैं।
वो बने हैं कहाँ के? हिमाचल प्रदेश के। इसके बाद में गोवा के, गोवा के कौन बने हैं? श्रीधरन पिल्लई। गोवा के बने हैं श्रीधरन पिल्लई जो है वो नए राज्यपाल बने हैं, जो कि पहले कहाँ कर थे? ये थे मिजोरम के, ये थे पहले मिजोरम के। गोवा के बाद में फिर हम बात करें त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा के नए गवर्नर जो है वो बनाए गए हैं सत्यदेव नारायण आर्य। ठीक है, आप लोगों को नाम से पता चल गया होगा सत्यदेव नारायण आर्य जो हैं ये कहाँ के थे? ये थे हरियाणा के। अब इनको कहाँ पे भेज दिया गया है? त्रिपुरा के अंदर इनको भेज दिया गया है। इसके बाद में फिर देखिए झारखंड का नंबर भी लिया गया। झारखंड के जो राज्यपाल है वो रमेश बंस को बनाया गया। किसे बनाया गया? रमेश बंस जो हैं इनको बनाया गया। और ये पहले कहाँ के राज्यपाल थे? ये पहले कहाँ के थे? त्रिपुरा के थे। तो ये जो शिफ्टिंग हुई है, ये शिफ्टिंग आप लोगों को याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है। झारखंड के बाद में हरियाणा के जो हैं यानी कि सत्य, सत्यदेव नारायण थे, उनको तो ट्रांसफर किया गया त्रिपुरा के अंदर, और हरियाणा के नए राज्यपाल कौन बनाए गए? बंडारू दत्तात्रेय जो है इनको बनाया गया है। ठीक है, बंडारू दत्तात्रेय जो है इनको बनाया गया है। और ये पहले कहाँ के थे? ये पहले थे हिमाचल प्रदेश के, याद रहेगा। तो यहाँ पे टोटल जो है वो 8 शिफ्टिंग की गई है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स में हम लोग देख सकते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है इन्होंने अपॉइंट्स किया है 6 जुलाई को, और टोटल 8 शिफ्ट जो है वो आप लोग यहाँ पे बड़े शिफ्ट आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, जो कोई मंत्री पद पर थे उन्होंने उनको भी क्या कर दिया गया है, यहाँ पे राज्यपाल बना दिया गया है। देखिए राज्यपाल जो है वो एक न्यूट्रल पोस्ट है, प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट की जाती है। और यहां तक कि सरोजनी नायडू ने यह कहा था कि राज्यपाल एक ऐसा पद है जो कि सोने के पिंजरे में कैद चिड़िया के समान है। मतलब रहता तो वो राजमहल के अंदर है लेकिन कुछ कर नहीं सकता है। इसलिए ऐसे व्यक्ति जिनको न्यूट्रल करना होता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, उनको राज्यपाल गवर्नर अपॉइंट कर देती है। 20 से 28 नवंबर 2021 को आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का कौन सा संस्करण है? तो यह है कौन सा? बावनवा संस्करण है। और ये कहां पर आयोजित होने वाला है? ये आयोजित होने जा रहा है गोवा के अंदर। तो रिसेंटली जो है ये अनाउंस किया जा चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा है, फिफ्टी सेकेंड है। तो प्रकाश जावड़ेकर की फोटो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। अब जो है ये कई चेहरे जो है वो बदल चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग कहे जाने वाले दिलीप कुमार का हाल ही में निधन हुआ है, ये तो आपको पता है, लेकिन किस बीमारी से इनका निधन हुआ है ये हमारे लिए जानना काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हो सकता है कि एग्जाम के अंदर वो बीमारी का नाम दे दे कोविड, या फिर कह दे वो ब्लड कैंसर, या फिर म्यूकोरमाइसिस। ठीक है, लेकिन यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा प्रोस्टेट प्रोस्टेट का जो कैंसर था उस कैंसर के कारण इनका क्या हुआ है, देहांत हुआ है। इनका जन्म कब का है? ठीक है, जन्म है इनका 11 दिसंबर 1922 का, और जन्म हुआ कहां पर था?
ठीक है, जन्म हुआ था इनका पेशावर में, पाकिस्तान के अंदर जन्म हुआ था। ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, याद ध्यान रखिएगा। 1954 में इनको फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। 1954 में ही फिल्म फेयर जो है वो अवार्ड मिल गया था और अब तक 8 बार जो है वो फिल्म फेयर अवार्ड दिया जा चुका है। और इन्होंने, इन्होंने इतने ज्यादा अवार्ड जीते हैं कि इनका Guinness book of world record में जो है इनका नाम दर्ज किया गया है। यहां तक कि शाहरुख खान जो हैं इनके बराबर इन्होंने, मतलब शाहरुख खान ने इनके बराबर जो है वो क्या जीते हैं, अवार्ड जीते हैं। 1994 में इनको दादा साहब फाल्के जो है, दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी दिया जा चुका है। 2015 के अंदर पद्म विभूषण, पद्म विभूषण, तो इतने सारे अवार्ड मिले हैं, इसलिए Guinness book of world record में इनका नाम भी शामिल हो गया है। प्रोस्टेट कैंसर होता क्या है बेसिकली, यहां पर देखिए यह है नॉर्मल, तो नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि जो प्रोस्टेट है वहां पर बिल्कुल नॉर्मल कंडीशंस होती हैं, ठीक है, यूरेथ्रा के बिल्कुल नजदीक है, ये यूरिनरी ब्लैडर है उसके नजदीक पाया जाता है। और यहाँ पर क्या होता है कि एक छोटी सी ट्यूमर जो है वो बनने लगती है और धीरे धीरे ये ट्यूमर जो है वो काफी ज्यादा एक्सपेंड होती है और प्रोस्टेट का साइज बढ़ने लग जाता है और धीरे धीरे ये कैंसर का रूप धारण कर लेती है। तो कई सारे फिल्में जो है वो इन्होंने की है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ब्लैक एंड व्हाइट से ये कलरफुल के अंदर कैसे पहुंचे और फिर इन्होंने बहुत ही बढ़िया शख्सियत जो है वो हासिल की है। विश्व जूनोस दिवस जो है वो कब मनाया जाता है, तो 6 जुलाई को जो है वो जूनोस डे मनाया जाता है। देखिए जूनोटिक बीमारियां होती क्या है वो समझिए। जूनोटिक बीमारियां वो होती हैं जो कि जानवरों से इंसानों के अंदर फैलती हैं, जानवरों से इंसानों के अंदर फैलती हैं। जैसे आपको पता होगा निपा वायरस, जैसे निपा वायरस है सबसे पहले केरल के अंदर शुरू हुआ और निपा वायरस चमगादड़ के अंदर फैलना शुरू हुआ और चमगादड़ ने बाइट किया फ्रूट को, ठीक है, चमगादड़ ने बाइट किया फ्रूट को और उसी फ्रूट को खाया किसने, इंसान ने। तो ये जो बीमारी है निपा वायरस वो इंसान तक पहुंची, लेकिन कैसे, जानवरों से वो पहुंची इंसान तक, और ऐसे ही बीमारियों को कहा जाता है जूनोटिक बीमारियां। वैसे ही कोरोना को क्या कहा जा रहा है, जैसे मान लीजिए कि चाइना ये दावा करता है कि हमने इसको लैब में नहीं बनाया है, ये जो है वो पेंगोलिन के कारण इंसानों में फैला है, तो यदि पेंगोलिन से फैला है तो इसे भी हम लोग जूनोटिक कहेंगे। लेकिन ये तो जग जाहिर है कि चाइना ने क्या किया है, इसको लैब में ही निर्मित किया है। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि आप लोग को पता होगा लुई पाश्चर का नाम, इन्होंने सबसे पहले क्या किया था, जो वैक्सीन है इसका निर्माण किया था, और किसके लिए, जूनोटिक डिजीज के लिए, और इसीलिए 6 जुलाई को वर्ल्ड जूनोटिक डे जो है वो मनाया जाता है। द फोर्थ लॉयन, Essay for Gopal Krishnan Gandhi पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये तो आप लोग को पता होगा कि वेणु माधव गोविंदु और श्रीनाथ राघवन जो हैं, मतलब डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये है इसका करेक्ट आंसर, तो डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। किस भारतीय एजेंसी ने world most innovative investment promotion agency के रूप में uh, 2021 का पुरस्कार जीता है? तो वो है कौन सा? इन्वेस्ट इंडिया ने जीता है। 2009 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी और एनर्जी सेक्टर के अंदर क्या करती है ये एजेंसी, काम करती है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं a proud moment for India, Invest India जो है awarded the world most innovative investment promotion agency. तो ये इन्वेस्टमेंट प्रमोशन जो है इसको कैसे इंक्रीज किया जाए एनर्जी सेक्टर के अंदर या फिर रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर है उसमें कैसे इंप्रूवमेंट किया जाए, इसके लिए इन्वेस्ट इंडिया काम करती है। किस देश ने मौसम की सटीक भविष्यवाणी के लिए एक उपग्रह जो है फेंगयान थ्री ई को लॉन्च किया है? तो वो है चाइना। मौसम की भविष्यवाणी करने के लिए तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट जो है एफ वाई थ्री ई, इसको चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया है, जो कि वेदर की फोरकास्ट करेगा, मॉनिटर करेगा किसको, सी टेम्परेचर को। अब यहाँ पर सी टेम्परेचर को मेजर करने की कहाँ जरूरत पड़ रही है? देखिए क्लाइमेट चेंज हो रहा है और क्लाइमेट चेंज होने से क्या हो रहा है, ग्लेशियर जो है वो पिघल रहे हैं और ग्लेशियर्स के पिघलने से क्या होगा कि समंदर जो है उसके टेम्परेचर में इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट आएगा और उस चीज को मेजर करेगा, पहली बात। दूसरी बात कि जब जितनी भी ओशन करंट हैं, ओशन करंट जो चलती हैं वो एक तो कौन सी होती है, एक तो होती है वार्म करंट, ठीक है, एक तो होती है वार्म करंट और एक कौन, कौन सी होती है कोल्ड करंट। तो दोनों के अंदर जो डिफरेंस है, क्या उनका टेम्परेचर है, इसको भी मेजर कौन करेगा, ये सैटेलाइट मेजर करेगा। तो काफी अच्छा ये सैटेलाइट इन्होंने लॉन्च किया है। मैक्सिको की खाड़ी, तो मैक्सिको खाड़ी में एक घटना देखी गई है जिसका नाम क्या है, आई ऑफ फायर जो है ये घटना देखी गई है। क्यों ये घटना देखी गई है? क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, तेल का रिसाव हुआ और रिसाव होने से फिर वहां पर आग लग गई और ये आग जो थी वो बेकाबू हो गई। तो समंदर के बीच में आग जो जल रही थी ये आई ऑफ फायर के रूप में दिखाई दे रही थी। मैक्सिको की खाड़ी जो है वो नॉर्थ अमेरिका में यूएसए के नीचे जो मैक्सिको कंट्री है उसके राइट साइड में है गल्फ ऑफ मैक्सिको। यहाँ पर ही जो है वो इसके नजदीक कई सारी कैरेबियन कंट्री जो है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कैरेबियन सी भी स्थित है। तो यहाँ पर जैसे क्यूबा है, वेस्ट इंडीज के कई कंट्री जो है आइलैंड्स वो इसमें शामिल होते हैं कैरेबियन कंट्रीज में। देखिए यूएसए के अंदर मक्का जो है मेज वो इतना ज्यादा उत्पादित होता है कि हर साल जो है वो लाखों टन मक्का मैक्सिको की खाड़ी के अंदर फेंक दिया जाता है, ठीक है।
कैलिफोर्निया आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि एक ज्वालामुखी है, शास्ता ज्वालामुखी। तो शास्ता ज्वालामुखी जो है वो रिसेंटली एक्टिव हुआ, तो वो कहाँ स्थित है? कैलिफोर्निया। इसको हम लोग क्या कहते हैं? Silicon Valley of the world जो है वो कैलिफोर्निया को कहा जाता है। मैक्सिको जो है इसकी करेंसी क्या है? मैक्सिकन मैक्सिकन पैसे पैसो जो है ये इसकी करेंसी है, और मैक्सिकन सिटी जो है ये इसकी क्या है? ये है यहाँ की कैपिटल। ठीक है, चलिए बढ़ते हम लोग आगे। इंग्लैंड के किस तेज गेंदबाज ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में 1000 विकेट जो है वो पूरे कर लिए हैं? तो जेम्स एंडरसन जो हैं उन्होंने अपने 1000 विकेट जो है वो पूरे कर लिए हैं और 2021 में मतलब रिसेंटली उन्होंने पूरा किया है। और पहले पहला विकेट जो था वो इन्होंने किसका लिया था? बैट्समैन का यहाँ पे नाम है, फिर सोवा, दो सोवा, तो एक हजारवा विकेट जो है वो हेनो क्वान का इन्होंने विकेट लिया है। टीम जरूर याद रखना आप लोग, इंग्लैंड की टीम से ये संबंध रखते हैं और ये फास्ट बॉलर हैं। तो 1000 विकेट जो है वो इन्होंने कंप्लीट कर लिए हैं। उत्तराखंड के नए मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी जो है वो किनको बनाया गया है? तो एन एच ए आई, ठीक है, National Highway Authority of India के जो चेयरपर्सन थे सुखबीर सिंह संधू, इनको क्या बना दिया गया है? चीफ सेक्रेटरी बना दिया गया है। कहाँ का? उत्तराखंड का चीफ सेक्रेटरी बना दिया गया है। उत्तराखंड के अंदर कई हलचलें चल रही है। रिसेंटली आपको पता होगा कि यहाँ के जो सीएम हैं, ठीक है, पुष्कर धामी जो हैं वो यहाँ के नए सीएम बना दिए गए हैं तीरथ सिंह रावत के स्थान पर। ठीक है, त्रिवेंद्र सिंह रावत पहले थे, फिर त्रिवेंद्र सिंह रावत के बाद में तीरथ सिंह रावत, और तीरथ सिंह रावत के बाद में कौन बने हैं? पुष्कर धामी। यहां तक कि उत्तराखंड का ये इतिहास रहा है कि एक दिन के सीएम जो है वो हरिओम रावत भी यहाँ पर एक दिन के सीएम रह चुके हैं। इन्होंने इनके तीन टोटल टेन्योर थे हरिओम रावत के, और इन्होंने एक भी टेन्योर जो था वो कंप्लीट नहीं किया था। ठीक है, आप लोगों को एक व्यक्ति का नाम और पता होगा, सृष्टि गोस्वामी। तो सृष्टि गोस्वामी जो है वो 2021 के अंदर एक दिन की सीएम बनी थी और ये जो है वो काफी कम उम्र की थी। बेसिकली इनको आ, कोई प्रॉब्लम थी, ठीक है, कोई बीमारी से डिजीज थी इनकी, और इनकी इच्छा थी कि वो एक दिन का क्या बनना चाहती हैं, सीएम बनना चाहती हैं। तो सृष्टि गोस्वामी को एक दिन का सीएम बनाया गया था। भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क जो है वो भी उत्तराखंड के अंदर स्थापित किया गया था। भारत का पहला लाइकेन पार्क जो है वो भी उत्तराखंड के अंदर स्थापित किया गया था। उत्तराखंड का जो निर्माण है वो 9 नवंबर सन 2000 को यूपी से अलग करके नया जो स्टेट है वो बनाया गया था। उत्तराखंड के अंदर दो यहाँ पे जो है, यहाँ पे क्या है वो मंडल है। ठीक है, एक तो गैरसैंण आप लोगों ने सुना होगा, गैरसैंण यहाँ की गर्मियों की राजधानी भी है और गैरसैंण को एक नया मंडल जो है वो भी यहाँ पर बनाया गया है। चलिए, पर्यावरण और वन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर के अनुसार भारत ने किस वर्ष तक अतिरिक्त 2.5 बिलियन टन कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, यानी कि इसको हम लोग कहें कि जितना एक्स्ट्रा कार्बन जो है वातावरण के अंदर उसको एब्जॉर्ब किया जाता है पेड़ पौधों के द्वारा। तो यहाँ पर पंद्रह हजार जो वृक्ष हैं वो लगाए गए हैं और ये लक्ष्य कब तक का है, 2030 तक का ये लक्ष्य है कि इतना कार्बन जो है वो क्या कर लिया जाएगा, एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। तो रिसेंटली 2030 का टारगेट रखा गया है। देवेंद्र झाझड़िया ने टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो जो पैरा ओलंपिक है, ठीक है, इसमें विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए अपना स्थान पक्का किया है। तो इनका संबंध जो है वो ज्वेलिन थ्रो से है और ये जो है ज्वेलिन थ्रो के खेल से हैं और राजस्थान के चूरू से ये बिलोंग करते हैं। देखिए हुआ क्या था कि इन्होंने अपने बचपन के अंदर अपना हाथ जो था वो गवा दिया था, बिजली का करंट जो है वो इनके हाथ पर लगा था और उसके बाद इन्होंने अपना हाथ गवा दिया। फिर इन ये क्या करते थे कि घर में ही कैद रहते थे जब ये छोटे थे, लेकिन इनकी मदर जो थी इन्होंने इनको क्या किया, मोटिवेट किया और कहा कि तुम दूसरे बच्चों के साथ खेलना शुरू करो और धीरे-धीरे ये दूसरे बच्चों के साथ खेलना शुरू किया इन्होंने और अब जो है इन्होंने क्या बना दिया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। दिल्ली के अंदर जो स्टेडियम है वहां पर ये प्रैक्टिस के दौरान इन्होंने सबसे लंबा मतलब पैंसठ मीटर भाला जो है वो फेंका था। सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है उस पर वीडियोस की एक सीरीज जो है कोविड गुरुकुल चलाई गई है और ये किस मंत्रालय के द्वारा चलाई गई है, वो है हेल्थ मिनिस्ट्री। तो हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा चलाई गई है, पूरी एक वीडियो श्रृंखला है और हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जितना भी प्रशिक्षण देना है एज ए टीचर्स आप लोग समझ सकते हैं। तो टीचर्स की तरह जो भी यहाँ पे प्रशिक्षण देना है वो किसके द्वारा चलाया गया है, हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया गया है। ये है आज आप लोगों का StudyGlows क्वेश्चन कि माउंट एवरेस्ट पर कोविड नाइनटीन सेपरेशन लाइन जो है वो किस कंट्री के द्वारा निर्मित की गई है। ये मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग आंसर इसका दीजिएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, कोई भी क्वेरीज है वो पूछ सकते हैं। इसके साथ में टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को क्विज जो है वो अवेलेबल रहेगा और इस लेक्चर की pdf विद आंसर जो है वो अवेलेबल रहेगा। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।